आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, question is given that the potential drop across the 3 ohm resistance is, ठीक है? तो 3 ओम रेजिस्टेंस के बीच कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा हमें बताना है। ऑप्शन दे रखा है बच्चों ए, बी, सी और डी। तो क्या अगर हम इसमें फ्लो होने वाला करंट फाइंड कर सकते हैं बच्चों? अगर मान लेते हैं इससे I करंट फ्लो हो रहा है तो इसमें भी I करंट आएगा, यहाँ से करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है I one और आई टू, ठीक है? तो अगर हम we one निकालना चाहते हैं बच्चों तो I one into क्या करेंगे बच्चों, आर वन, इसे हम मान लेते हैं इसका रेजिस्टेंस आर वन, इसका रेजिस्टेंस आर टू है, ठीक है? तो I one into क्या करेंगे बच्चों, आर वन। तो आर वन तो हमें मालूम बच्चों तीन ओम है, तो थ्री ओम आर वन है, तो I one कैसे फाइंड करेंगे बच्चों? तो सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पे हम फाइंड कर लेते हैं बच्चों इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, ठीक है? इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मान लेते हैं ए और बी के बीच, ठीक है? क्या हो जाएगा बच्चों, और इसे मान लेते हैं सी, तो सी और ए के बीच एक रेजिस्टेंस है जो चार ओम का है, फोर ओम का, ठीक है? सी और ए के बीच और ए एंड बी के बीच हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालते हैं बच्चों, पैरेलल है, ठीक है? तो पैरेलल के केस में पता है बच्चों हम फार्मूला जो लगाते हैं बच्चों वो होता है R one into R two upon R one plus R two, ठीक है? R one into upon R one into R two upon R one plus R two मतलब नाइन हो जाएगा। यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे टू ओम आ जाएगा, ठीक है बच्चों। ओके, अब ध्यान से देखिए बच्चों, तो ए और यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम निकालना चाहते हैं सी और बी के बीच, तो कितना हो जाएगा बच्चों, यह हो जाएगा टू और फोर, सीरीज में तो एड हो जाएंगे बच्चों, ठीक है? तो कितना हो जाएगा बच्चों, सिक्स ओम। और यहाँ पे दे रखा है बच्चों थ्री वोल्ट का रेजिस्टेंस, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं क्या हो जाएगा बच्चों, करंट अगर हम अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ देखें बच्चों तो यह हो जाएगा बच्चों भी अपान आर, ठीक है? तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमने फाइंड कर लिया बच्चों, एक और पोटेंशियल हमने देखा, ठीक है? पोटेंशियल यहाँ पे हो जाएगा बच्चों थ्री वोल्ट दे रखा है, और यहाँ पे अगर हम देखें बच्चों तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस सिक्स ओम है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, एक बटा दो एम्पियर का करंट यहाँ से फ्लो होगा। आई की वैल्यू तो यहाँ पे हमने फाइंड कर ली, ठीक है? अब आई के बाद यहाँ पे ये करंट देखते हैं बच्चों, यहाँ पे कितना पोटेंशियल आएगा बच्चों इस करंट के कारण। अच्छा एक बात और देख लेते हैं बच्चों, दूसरा तरीका यह है कि ये बैटरी है, ठीक है, हमारा थ्री वोल्ट की बैटरी है, इससे I करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है बच्चों। तो इस वाले से I करंट ही फ्लो होगा, इस वाले में भी I करंट होगा, सीरीज में हमें पता है बच्चों सेम करंट फ्लो होता है। अब ध्यान से देखिए बच्चों, तो ए और बी के बीच जो पोटेंशियल है बच्चों वो क्या होगा, सेम होगा। तो ऊपर वाले रेजिस्टेंस में तीन ओम में जितना पोटेंशियल आएगा उतना ही पोटेंशियल सिक्स ओम के रेजिस्टेंस में आएगा। क्यों बच्चों? क्योंकि ये सेम पोटेंशियल पे दोनों कनेक्ट हैं, ठीक है। तो ए और बी के बीच जो जितने भी रेजिस्टेंस होंगे वो उनका पोटेंशियल सेम होगा, राइट। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं बच्चों, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड कर लेते हैं, आंसर तो वही आने वाला है बच्चों, ठीक है। तो potential between A and B equals हो जाएगा, तो हम देखते हैं बच्चों, इसमें फ्लो होने वाला करंट और इसी के अक्रॉस रेजिस्टेंस, ठीक है? तो ए और बी के बीच इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे हम देखेंगे बच्चों आई कितना है, आई यहाँ पे हमने निकाला एक बटा दो और इसके इसके इनके बीच इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना दो। तो फाइनली हमें क्या मिलेगा, एक वोल्ट मिलेगा और ये हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, आंसर हो जाएगा, राइट। अब देख लेते हैं बच्चों कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो रहा है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, right. So thank you students.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।